Hey guys, welcome to Stark Technology तो आज हम लोग डाउनलोड करने वाले हैं CBAC Reading Challenge 3.0 के certificate को तो previous वीडियो में मैंने बताया था कि इसमें कैसे participate करना है और इसके brief detail के बारे में मैंने बताया था अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो उस वीडियो का link डिस्किप्शन में है और आए वाले बटन पर भी आप जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं तो देखिए सबसे पहले अगर आपको certificate डाउनलोड करना है तो सबसे पहले आप यहाँ पर आज़िए दिख्चा आप पर दिख्चा आपको आप पहले update रखें और update होने के बाद simply आपको दिख्चा आप open करना है और open करने के बाद आपको इस तरह के interface दिखने वाला है तिस तरह के interface आपको दिख रहा है और यहाँ पर देखिए एक option है बेल वाला इस पर आपको click करना है जब आप course को complete कर लेते हैं 100% तो यहाँ पर भी आपका notification आता है जैसे कि यहाँ पर मेरा नहीं आया हुआ कभी-कभी यहाँ नोटिफिकेशन शो नहीं करेगा तो फिर किसी के phone में यह notification शो करेगा वो depend करता है कि आपका app अपडेट है की नहीं या फिर यहाँ पर native issue के वज़र से सर्वर प्रॉब्लम के वज़र से भी यहाँ पर कभी-कभी नोटिफिकेशन नहीं दिखता है simply आपको क्या करना certificate डाउनलोड करने के लिए simply आपको यहाँ जो ऑप्शन दिखरा प्रोफाइल वाले इस पे प्रोफाइल वाले प Republican करने के बाद यहाँ पर आपका प्रोफाइल आजाएंगा और इसे स्क्रोल करना है नीचे और यहाँ पर जीच्जी स्कोर्स को आपने इन्रोल किया था और जिसको complete किया है वहाँ पर सारे course को यहाँ पर आपको नाम दिख जाएंगे और यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा यह दो ongoing course चालू ही है अब देखें यहाँ पर सीधा यहाँ पर मैंने यह पुराने course को भी complete किया है CBC Science Challenge, R.A.B.T. गनी Challenge वला जो तो यहाँ पर देखें यहाँ पर मैंने इस course को यहाँ पर complete किया है CBC Reading Challenge 3.0 English Class 8 से लेकर 10 के बीच में जो था और यहाँ पर देखें था कि यह completed हो चुगा है तो यहाँ पर यह option दिख रहा है I वला है यहाँ पर certificate लिखा हुआ simply आपको इस पर click कर देना है इस पर click करने के बाद यहाँ पर यह allow मांग रहा है कि आपके phone में यह save हो अगर आपके पहले allow करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर आपको simply allow पर click करने के बाद यहाँ पर simply allow करना है इसमें यह आपका permission मांग रहा है कि हम आपके phone में आपके certificate को store कर सेगे अब यहाँ पर देख सकते हैं यह certificate यहाँ पर इस तरह का आचुका है यहाँ पर देख सकते हैं certificate is getting downloaded यहाँ पर आपको certificate download हो जाएगा यह process में अभी थोड़ा समय वीट करना होगा यहाँ और एक problem आ रहे थी कि इस एप में बहुत बार आपको सो करता है कि courses is offline तो यह network issue और server के वज़े से होता है इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा certificate download हो गया यह सीधा मुझे गैलरी की और redirect कर दिया है यहाँ पर यह एड्ड है अब यहाँ देख सकते हैं यह certificate आ गया इसमें थोड़ा ब्लैक दिख रहा है अब हम एक और PDF में download कर लेता है तो simply आपको यहाँ पर दुबारे क्लिक करना है इस blue वाले पर PDF पर क्लिक करना है और फिर से हम यहाँ वेट करना है यहाँ पर certificate अभी आने वाला प्रॉसेस में है सर्वर इसका डाउन है इसके वज़े से आप यहाँ पर देख सकते कि PDF में यह open हो गया है अब देखिए क्लियर आपके सामने यह certificate डाउनलोड हो गया तो मैं चाहता हूं कि आप PDF में ही डाउनलोड कर उसके बाद स्क्रीन शॉट ले ले और अपने ग्रुप में अपनी और simply description में जाके भी आप चेक कर सकते हैं नए वीडियो को और पुराने वीडियो को और I hope आपको यह वीडियो पूर अच्छे समझ में आगयोगा certificate डाउनलोड करना है अगर कोई दिक्कत आती तो comment करें मैं comment कर reply करूंगा thank you for watching and do not forget to subscribe my channel channel को subscribe करें thank you